आज के दिन की बहुत बड़ी एहियत है आज आयाम अजा का आखरी दिन है राजी के दिन हजरत इमाम हुसेन का निटावा काफिला मदिना पहुचा था और उस दिन की जो दिक्कते हैं जो दुख है वो आज भी हम सब के दिल में सिरना है हजरत इमाम हुसेन ने जो शहादत दी जो गुर्बानी दी वो हग और इंसाफ की लड़ाई में दी आप लोग देड़ सो साल से मजलिस करके उनकी यादों को उनकी शहादत को जो जिन्दा रख रहे हैं यह बहुत बड़ी बात है हमारे भी भाई याँ पर मौजूद हैं और इस रिवायत को आप लोगों ने ककरॉली की विरासत और शान के रूप में तब्दील किया हैं यह बहुत बड़ी बात है मुझे डॉक्टर साथ ने बताया कि वो इस मजलिस की के कुली है लेकिन इंतजाम पूरा गाउं करता है आपने इस मजलिस को अपनी विरासत के लूप में तेर्ट सो साल तक बना कर रखा मुझे उम्मीद है कि आगे भी आप इसी तरीके से इस मजलिस को कायम रखेंगे हमारे लिए बहुत जरूरी है हम हजरत इमाम हुसे इनकी शहादत को याद रखें और हख और इंसाफ की लड़ाई के लिए जिस बहादूरी के साथ उन्होंने अपनी कुर्बानी दी ज़िए आज के दौर में बहुत जरूरी है कि हम उनकी इन यादों को दिल में बसा कर उनकी रहा पर चलने का आपकरें उन्होंने जन्ग के उसुलों पर उस वक्त बात करी थी अब हम ने इंपे की कानिव कर रहे हैं लेकिन उन्होंने जंग उसलों पर कि महिलाओं पर औरकों पर बच्चों पर कोई जुल्म ना हो भले ही जंग चल रही हो ये उस वक्त का आता इसलाम में बहुत जरूरी है कि हम सबसे जादा आज जो पिछड रहे हैं वो इसी लिए कि हम तालीब ये अपने बच्चों को देपा रहें तो यहां आप और हम सब मौझूद हैं मेरी आप सबसे यही दुजारिश हैं कि सिर्फ तालीब के नौश्की से ही हम अजाद हो पाएंगे जहलत से अजाद हो पाएंगे और खास दोर पर हमारी बच्चियों की लड़कियों की तालीब पर सभी को गौर करने की ज़रूरत है उस वक्त से ही हमारी लड़कियों को आगे बढ़ाया गया अगर आप तालीख में जाखर देखेंगे तो हजरत दीबी फात्मा और हजरत दीबी जेनब ने उस वक्त थी लड़कियों की तालीख और उन्होंने तक्रीर भी तक्रीय तक करने की उनको इजैस्थ थी तो उसी दस्तूर को आज आपको और हमें आगे ले जाना है अगर हम अपनी लड़कियों को तालीम हासल कराएंगे उनके लिए सारी सहूलत मुईया कराएंगे जिससे उन्हें आसानी हो तो हम सिर्फ एक लड़की नहीं बल्कि पूरी नसल को तालीम किना आपर आगे बढ़ा करेंगे मैं भी आपकी बेटी हूँ और सिर्फ तालीम की ही ताकत है जिसके बल्कूते आज मैं आपकी साथे करेंगे मेरे आप सबसे यही गुजारिश है कि हम अपने कौम के लिए अगर कुछ कर सकते हैं तो सबसे जादा दीनी तालीम के साथ-साथ दुनियाई तालीम में अपने बच्चों को आगे बढ़ा कर उन्हें इसकाफिल बना कर कि फिर वो अपनी कौम के लिए कुछ कर सके तो यह कुर्बानी आपको और हमें मिलकर देनी है हमारे बड़ों ने हमारे लिए जो कुर्बानी दी उसका दतीजा है आज आप और हमें खटे हाँ पर खड़े है अब हम सब का फ़र्ज है कि हम सब इस रामें कुर्बानी दे कि हम अपने बच्चों को अपनी लड़कियों को आला से आला तालीम हासिल कराए कि वो भी दिखा सके कि इसलाम असल में किस चीज के लिए खड़ा है कि मैं आपकी बेटी हूँ आपके बीच में आई हूँ आपने मुझे इस काफिल समझा और हम जिस मकस्द से याँ इखटा हुए हैं यह हमें याद रखने की जरूरत है कि हमारे हज़रत इमाम हुसेद ने किस कदर हमारे लिए खुर्बानी दी और उन्ही यादों को अपने दिल में बसाकर अपने दिन की सची राह पर चलने की जरूरत है आप लोगों ने मुझे बुलाया आपका बहुत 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 शुर्या, असलाम बेगी